तो मैं जो हाओ डुलिवर गुगली इसली स्टेप बाइ स्टेप बना रहा हूं उसका स्टेप 3 है वो आने वाला है इस वीडियो के बाद मैं आज लाइन और लेंद के बारे में आप दोंको बाता हूंगा गुगली की इस वज़े से क्योंकि स्टेप 3 में इसका बहुत गुगली ने की रिंट क्या होती है और आपको कहां इक्जाक्ट गुगली दालनी चाहिए तो अगर आप भी उगली लेंश डालना चाहते तो देखिए वीडियो लास्त तो पहले बात कर दें लाइन की अगर आपकी बॉल कम टें होती है और आप ऑस्टम के बाहर रखते है तो विकेट मिलने के chances उससो कम हो जाएंगे क्योंकि आपकी बॉल कम turn हो रही है और stump तक बॉल आना बहुत मुश्किल हो जाएगा LB भी नहीं हो पाएगा इसलिए अगर आपकी बॉल कम turn हो रही है तो आप off stump पे रखेंगे बॉल हलकी अंदर आएगी ग्याप बनेगा बैट और पैट की बीच में अगर तो बोल्ड हो जाएगा बैट में वरना LB भी हो सकता है तो chances बनेंगे अगर आपकी बॉल कम turn हो रही है तो आप line रखे off stump पे अगर आपकी बॉल ज्यादा turn हो रही है और आप डालने off stump पे तो जाहिर सी बाद बॉल गुंके wide चली जाएगी इसी लिए अगर आपकी बॉल जादा ड़न होती है तो आप स्टम के भी बहार डाले तब ही चांस बनेगा विकेट का लबीड़ू का या तो बोल्ड का अब बात करते हैं लेंद की लेंद दोस्तों भई नॉर्मल लेंज होती है फुल लेंज गुड लेंद आपको रखनी है अगर जादा डालेंगे फुल टॉस हो रहेंगी बैट्समें मार देगा और कैच दोने के चांस इस कम है लेकिन अगर आपकी बॉल लेंद पे तो लल्चा के उसका रोडेशन अलब होता है न तो लल्चा के बैस्में मारेगा या तो वो टॉपच देगा कैच हो जाएगा हो आपको तीन चके बड़े फुल लेंद वाली फुल लेंद वाली गुगली पे अगर आपकी बॉल थोड़ी तेज तो आप रखे गुड़ लेंद पे रखेंगे बॉल की बाउंस होगी तो चांस बनेगा बोल्ले अर्बिव लुगा आप बीचे कहाच हो सकता है अकॉड़र बोल्ड हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो अगर आप फ्लाइट यूगली डालते हैं तो फुल लेंद पे रखिए थोड़ी तीज जालते हैं तो गूड लेंद पे रखिए शौट नहीं रखनी है क्योंकि उस पर टाइम मिल जाएगा और इसली वह खेल देगा तो अगर आपक आपकी थे ईापकी वहांस वरोगं कर दो दो आपकी वहांस फुरोचिंग